हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कितनी बार मैंने तुम से रिक्वेस्ट की थी तब जाकर हम लोग यहाँ आएं अच्छा बाबा अब मुझ पर डांटती रहोगी यहां फिर प्यार से बाते भी करोगी हाँ बाबा अच्छा मुझे ना बहुत प्यास लग रही है मैं आएक बटल पाने की लेकर आई हूँ और साथ में कूछ खाने के लिए है तुम यहां रुको मैं जाके लेकर आठाव नहीं मैं लेकर आती हू ना बस दो इनले। ठीकिये Oकɪ लेकिन तुम यहां से एक कदम भी हिलोगी निए जब तक मैं वापस नहीं आजाती है ठीके? ओके मैडम मैं यहां से एक कदम भी हिलूगा जब तक आप वापस नहीं आ जाती है थेंक्यू इस्क्यूज में आप I'm sorry, मुझे पता है कि मुझे आपसे इस तरह यहाँ पे बात नहीं करनी चाहिए, पर मुझे आपको बताना ही होगा क्या बताना होगा मैडम, मुझे लगता है आपको कोई गलत फहमी हो गई है देखिए, मेरे पास यादा समय नहीं है, आपने मुझे जो काम करनी को कहा था, वो मैंने कर दिया पर आपको पता है, उससे कितना बुरा होगा बहुत सारे लोगों की जान जाएगी उससे लोग मर जाएंगे? ये क्या बोर रही हैं आप और ये से मुझे क्यों बता रही हैं? देखिए, मेरे पास समय नहीं है, वो, वो, वो मेरे पीछे पड़े हैं, अब मेरी बात समझेए, प्लीज मेरी तो समझ के बाहर है मैं कुछ कौन है ये? पाता नहीं कौन है, मैं तो जानता भी नहीं विने को कैसे जानती हो तुम? विने? कौन विने? डूंट एट स्मार्ट इंफरंट अप मी, ओके? ये विने, जिसे तुम इतने प्यास तुम बताओ, कैसे जानती हो? देखिए, कोई गलत वहम हो गई है मैं मैं इन्हें नहीं जानती हुआ अरे, अजीब हा रहत है आगे तो रास्ता ही नहीं है, मैं कहां जाओ? सुनिये, प्लीज, क्या हुआ? प्लीज, मेरी मदद केजी आपके हाँ चोड़ती हूँ वो वो आत्मी मुझे लपार डालेगा मेरे पीछे पढ़ाया प्लीज, मेरी मनुद केजी जीए ये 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 प्लीज याइटी तक पहुँचाती थी क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? खून, खून जाको के गाओ जैसा लगता है ये खाओ तो एक तो दिन पुराना दिख रहा सा हाँ ऐसी जखमी आलत में ये लड़की यहां करने क्या ही होगी? पुर्वी पल्टो ज़ना है सा क्या हुआ जर गोली लगी गोली लगी? गोली लगी? इतनी भीट भाड़ वाली जगह है इसने गोली कैसे चलाए वही तो गोली चली तो फिर किसी ने तो सुना होगा इतने सारी लोग है यहां पर क्या, आप लोगों नहीं यहां पर कुछ देखा है? सर, वो वो लड़की कुछ तो कहना चाह रहे थी, सर ऐसा लग रहा था सर कि जैसे वो किसी से डर कर भाग रही थी और अचाना के गिर गई, सर क्या क्या कहना चाहती थी व? सर वो कह रही थी कि उसकी जान को खत्रा है किसी से और सार एक इंवेलब देना चाह रही थी मुझे यह यह प्लिज याई डी तो पहुचा दीजीए कहा है वो इंवेलब सर वो वो तो उसके हाथ से गिर गया और पाने में चला गया सर आप लोगरें से किसी ने गोली चलने की अवाज सुनि नहीं सर गोली चलने की अवाज सुनिक नहीं सर जो फिर गोली किसने चल अब जीत लड़की यहां यह तो आने सकती है आई होगी तो उसी तरफ से जाकर देखो शरφο पुच्छ करो जो वहाँ ऑफिप हार। भॉपना में आमने इख से आई। डास मुर्स चसित्थषी को हमाई निल से चस्पी और नहीं को हैं अप्ना केस अल करन्ठ तब आप स्सक्रें आप किस तरह नी जान पे खेलकर खूर्लियों को तर्द पोचते हैं जब मुंबई आने वाले थे ना दो मारा ही की सपना था कि हम CID से मिले और आप वारे सामने कड़े हैं मेरी सारी फ्रेंच ना इतनी बड़ी ओनना सर मेरे कोलेज में ना सारी छोड़ी में मर्ती ओनना सर बावले go यह visit कि अटिया कि आपिके फैना आप से मिलने के लिए हूँ अँषिग है आप बोग शुक्रीयों आप लोग CID के और खास तोर से मेरे इतने बड़े फैन है वर अब ही आप से कुछ एक्स्कुजज मी सर प्लीज डोन्ट माइन पर आप अभी जीट सर के फैन है मेरे पैन? तुम्हारा ही नहीं थोड़े भूत मेरे भी फैन है अब इजीत सर प्लीज आपके सदेक सेल्फी हो जाए वन फोटो वन फोटो वगारा हम बार में देंगे वह आपने देखा होगा वहां एक लड़की का खोन हो गया है तो आप लोगोंने कुछ देखा हो कुछ जानती हो तो प्लीज हमें बताईए ये सर इस लड़की को अमने थोड़ी देर पहले एक लड़की और एक लड़की से बात कर दे देखा था है और उनकी बात सेरा ऐसा लग रहा था जैसे वो लोग आपस में लड़ रहे है कौन हो सकते रहूं अच्छ और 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 किसे ने कुछ सर फंअ मैंने इस लड़की को रख करते हुए देखता था फिर वो दोनों चले गए ये गाडी से थे खिश्यार म traff ample Un你们 ख़ा था तो नहीं देख पाया उनका स्केश बनवाने में अमारी मदद कीजे नरिमन पॉइंट पे आज देव दाहडे किसी ने एक लड़की की गोली मार कर हत्या कर दी CID इस हत्या की चांच कर रही है और उन्हें इस केश से जुड़े दो लोगों की तलाश है मरने वाले लड़की के बारे में CID पता कर रही है ये हत्या नरिमन पॉइंट पे उस वग की गई जब वहाँ पर हजारों की संख्या में आज कर जब भी टीवी खोलो टीवी पे मंडर, हत्या, लूट इस सब ख़बरे दिखाए जाती है खलू, लारी मोड़ा दो लोगों का स्केच जारी किया है आपके टीवी स्क्रीम पर जो पहला स्केच दिखाया जा रहा है वो उसी लड़की का है बनाया जा रहा है कि ये लड़की उसवक नरीवन पॉइंट पर ही मौजूद थी और मरने वाली लड़की के खून के बारे में इसे कुछ पता है पापा, ये तुर रिया दे दिये रिया, ये सब क्या है पाप, अर ये किस का खून की बात हो रही है पाप, पाप, और ये दूसरा स्केच उस लड़के का है जो इस लड़की के साथ घटना सल पर ही उसके साथ पोजू था देखने वालों ने बताया है कि जिस लड़की का खून हुआ है वो लड़की मरने से पहले इन दोनों से बात कर रही थी कौन है ये? अथ तो इसके साथ नरीमन पॉइंट क्या करने गई थी? पापा, वे अपनी दोस से मिले हो अस्पिटल ही गई थी लेकिन उसके बाँ मैं वे विनाए के साथ दरीमन पॉइंट गोँबने चली गई विनाए? कौन विनाए? वोई लड़का जिसका स्केच मेरे साथ दिखाया है पर वो सिफ मेरा दोस्त है वापा, मरफिस नहीं वापा, बोस्त है या दुश्मन लेकिन बिटा, तो ये न sebचकर हो में कहा फच गई तो ने किसका खुन किया है? ने बापा, मैंने किसे का खुन नहीं किया, बापा वो तुने खुन नहीं किया तो तो नहीं किया तो CID वाले तेरे पीछे क्यों पढ़े हुए है और पीवी पे तेरा इसके दिखाया रहा है ना लोग तो तुझे खुरी संजेगा ना यह विने ने मुझे कहां पजा दिया सब मैं और विने सिफ नरीमन पॉइंट में गूमने गए थे व लड़की कौन थी कहां से आई थी मुझे कुछ नहीं पता सर अब वो विने को जानती थी क्योंकि वो विने से बात करे थी सर विने के साथ तुम नरीमन पॉइंट कही थी तुम ने देखा कि वो लड़की विने को जानता है हाँ सर वो सकता है क्योंकि जब मैंने विने से पूछा कि वो उस लड़की से क्या बात कर रहा था तो उसने मेरे बात टाल दी उसने कहां कि वो उस लड़की को महीं जानता है उस लड़की को जब गोली लगी उस वक्त तुम दोनों कहां पर थे तब वो लड़ में जाकर देखा, वो लड़की मरी पड़ी थी, उसने का, कि अगर हम लोग वहां उखेंगे, तो परस जाएंगे. जरूर ये विना उस लड़की को जानता था. ये, काम करो, फोन लगा उसको, बता कुड़ो कहां पर है, उसको कहीं पे मिलने के लिए बुलाओ, ये मत बोलना कि CID Bureau में उतो, ठीक है? ठीक है. सा, नहीं उठा रहा है. उठाएगा कहां से, भागने के तैयारी में होगा? किसका फोन आ रहा है? अन्नो नंबर? उठाओं की नहीं उठाओं? कलता है हलो? हलो? वेन है? ह-cía? हा? कौन बोल रहा है? देखें, आर्के भाई का का आल पदवी में एक्सिरेंट हुआ है क्या? भाहिया का आपदेवी में हूँ? मैं आपी कालपादरी में हूँ, कहा हूँ एक्सिरेंट? गली नमडर तीन गली नमर तीन, आप रहे काम कीज़ेगा, आप वही रुकेगा, मैं आपी आ रहा हूँ मैं आपी आ रहा हूँ तीन नमबर गली तो यही है हलो हलो, मैं या तीन नमबर गली में खड़ा हूँ, आप लोग आए? देखिए हम लोग आपके भाई को अपे अबूलेंस में लेकर ही जाने वाले है वैसे आप इस वक कहां पर हो? मैं ये महिश पापड की दुकान की बार खड़ा हूँ कान है मुझे? देखिए जहां पर आप है, वहां पर आप पहले लेक्स में मूड जाएगा फिर आपको वहां मदन स्वीट्स करके एक मिठाई की दुकान दिखाई देगी मदन स्वीट्स? मदन स्वीट्स कहां पर है? ए ए भाई! मदन भाई! उसके पास से है बिलकुल मिठाई मत लेना इतनी बेककार और इतनी खराब मिठाई बनाता है न काम करना है उदर है न जिखनेश मिठाई वाली की दुकान है जिखनेश भाई उससे लेना एक तो सुपको टेस्टी बिठाई बनाता है तेखें मुझे यहां कोई बिठाई बिठाई नहीं खरीबनी है आप मुझे स्रिफ बता दीजे के मदन हलवाई की दुकान का है तो पहले बोलने का ना, इतना टाइम खोटी किया एक काम करो एई इधर आओ इधर आओ ओ उदर है ना, सिधा जाओके ना तो मदन भाई की दुकान और और इधर से सिधा जाओके ना तो जिंकनेश भाई की दुकाना आएगा, जाओ एए भाई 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 इदर हो ना एए तुम्हारे को पहले मैंने किदर देखा है, किदर बताओ मुझे? ने ने मैं तो यहां पहली बार रहा हूँ आपको कोई गलत फिम्मी हो रहे है एए भाई भाई क्या हुआ आरती बैन? अरे हाँ अरे यह तो इसका फोटो तो मैंने टीवी पे देखा था आई विल टेल लेराथ C.I.D. काही भाई भाई अरे नाम विने है जल्दी चलो तुम्हारे भाई बहुत देशी तुम्हें बुला रहे हैं भाईया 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 यह क्या हो गया भाईया हमारे पास टाइम बहुत कम है वैसे भी हमें यहां पॉस्ट में बहुत देर होगी सर सर जिस लेडी का फोन आया था वो यहां की लोकल ही है सर यही आसपास रहती है उसे डूढने में प्रॉब्लम नहीं होगी के परॉइर अद्द फोन के किसा साफंचान। आरिमेतरों साफिane इतरr इतर है तर् terugें किया था हा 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 ह था हम नहीं फन किया थुखन इस व्सकों मेरे क्वुन क्या फैब है इता है तो चल्थ जायेगा नहें बाग यहा ज़िए आवे टेंसन निये लिख्या उदर ए ना अझामूलीन्स खडए थी उदर एक रचातक ना थी उसके साथ विशाथ किया और उसके साथे ना अझामूलियस वे टिक बाग गया तब तक इस विनाई के बार भी पूरी जानकरी निकालते है मज़ा आ रहा है आप लोग आप लोग कौन है मुझे यहां क्यों बांद के रखा है मैंने क्या बिगाड़ा आप लोग हूँ सही कहा तुमने तुमने कुछ नहीं बिगाड़ा है आमारा बस हमार ये चीज है तुमारी पास वो दे दो हम तुम्हे छोड़ देंगे कौन सी चीज पैकेट जालता हूँ वो पैकेट उस दिन उस लड़की ने तेरी कारवे रखा था काहा है बोट कौन सी लड़की वही लड़की जो तुम्हे नरीमन पॉइंट पर मिली थी और तुमने उससे कुछ बात भी की ती ना बोलो देखो हमें पता है तुम जिस चीज के पीछे पड़े हो उसी चीज के पीछे हम भी है कौन सी चीज थे सोना कौल्ड कौल्ड तेख लिया क्या किया तुमारे भाई ने मैं तुमसे कहती थी उसे सर पे बद चड़ाओ मत दो इतनी चूट कहां आता है कहां जाता है किसी को कुछ पता ही नहीं रहता अब भुगतो भुगतो अरे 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 कहां घुसे जा रहे आप लोग कौन है मेरा नाम लक्ष है और इस शहर मेरी एक रेपोटिशन है आप ऐसे मेरे खर की तलाशी नहीं ले सकते मुझे आपके सीनियर से बात करनी होगी मिस्टर लक्ष में जानता हूँ कि आप इस शहर के बड़े और पारफूल आदमी है लेकिन अगर आप यह सोच रहे हैं कि मैं अपने सीनियर का नाम सुनके डर जाओंगा तो आप गलत सोच रहे हैं आप कुछ जिसको फोन करना फोन कीजिए विने का कमरा कहा है जरा बताएंगे वो वहाँ पर वहाँ से पहला लेप्ट जिस सोने को हम लोग लूटना चाहते हैं उसे तू अकेला ही हड़पना चाहता है हाँ लोगों को को बहुत बड़ी गलत फहमी हो गई मैं किसी सोने होने के बार में देख कर दो चूप अचिकत नोब बड़िए बताव कहा है वह फैकेड़ बहुल बहुल का वहाल Vermu का तर शुधें 156 कार तो मेर्य कालबा देभी में कालबा देविवें में खड़ी है हाले अब में रिह रहाए गार इंध रहाओ क्यारी वायर्वाण ही कुन सबना andra या यौ यह कि अगारिक्षीन być एनने जा का टीओव सक इसटर्णार प्यना भी। वो लग की कौन थी कहां से आई थी मुझे कुछ नहीं पता थे युनों एक साथ एक फोटो में एक दूसे कुछ जानते थे और यह बोले थी कि संजना कुछ जानती नहीं है तो यहां से दुबारा मिनना पड़ेगा अज़ा थे तो यहां पर प्रिकार में वो पैकेट नहीं है अब बोल कहां वो पैकेट अब लगता है तुझ जीने का शौक में चल बिटा अब मरने के लिए कुछ तो यहां रोचा एक सिक्थिए एक सिक्थिए रिया वो वो पैकेट रिया के पासे की यठा के पैकट किसका है? मेरे बेल्ट में कैसे आया? इसमें तो कुछ लिखा है चाह, तो ये बात है तुम हो इन सब के पीजे ये तो करोरो का मामला है हलो कौन जिस पैकेट की तुम्हें तलाश है वो पैकेट इस वत मेरे पास है प्रिया तुम और ये पैकेट तुम्हारे पास कैसे पहुचा वो पैकेट मेरे पास कैसे पहुचा ये तुम्हारा दवाल नहीं होना चाहिए यह पाकेट तुम तक कैसे पौचेगा, इस पर बात करो. ओ, क्या चाहिए तुम्हें? बज, पचास लाख रुपए. और अकर, तुमने जरा सीधी चाला की दिखाने की कोशिश की, तो यह पाकेट मैं सीधा CID के पाफ लेका जाओ. देखो, पैसे तुम्हें मिल जाएंगे, पैकेट किसी को मत देना. यह लोग कोन है? शारिद इस पैकेट के पीछे पड़ी हैं. बाचच्चर छिखास लाओ के आवẾब। वाचचर झाल, पीए एकेट बासिए झाल, याखा दात उकरनिवेा वाउने झाल, फो झाल. यह हैंके वाचचर पैकेट के अ Sixth Sتهए. घच्चर जेएले लागव. जो जो आपके लिए तो यह नहीं है लिए तो यह नहीं है लेकिन वह पेगिद धर में शुपा के रखा होगा दूड़ो उसे कहीं भी अरे वह भाग रही है ए जब चल भाप पहुर दाए है अजब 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 घर से गाए भागा एपने अरिया को फोन करके पता करने की कोशिष नहीं कि, कि वो कहा है? कोशिष की थी. लेकर उसका मोवाइल सुच नहीं है. सर! हाँ? सर, सर यह इनके परुखसी है. यह कह रहे हैं कि कुछ देर पहले इनोंने गाड़ी देगी ती, जिसमें से तीन लोग उतरे थे, और इस घर की तरफ है. अच्छा? अलो, गाड़ी का नंबर देखा पर? हाँ, हाँ, हाँ. कहाँ पर? ओके? या, थैंक यू. तेह वो अम्बूलेंस रोईया लेन में देखी गई है. एक दुकान के सी-सी-टीवी एम्डेरे. तुम वैन के पीछे जाओ, मैं विया को देखता हूँ, इसके जान खत्रे में. पास पास देखते हैं. एम्बूलेंस यह कही होनी चाहिए. सर्फ, सलक्ता यहां से निकल गया. यह कौनसे गाड़ी है? यह देखो. यह देखो, लगता हूँ, यहां पे श्टिकर चिप्ता के बाद में निकाल दिया गया है. जब देखिए नमबर भी अलग है इसका मतलब है जैसे इस गाड़ी के उपर एंबूलेंस का स्टिकर लगा कर उपर बत्ती लगा कर इसे एंबूलेंस मना दिया गया था वैसे किसी ने शायद ये नकली नमबर प्लेट लगा दिया हो गया और यहां पर पार्क करने के बाद सा यहारे निशान मिटा दिए गया है सर जो लोग इस गाड़ी में बैठे होंगे वो यहीं कई आसपास होने चाहिए हाँ उने तो चाहिए आसपास ही तो फिलाल यह होटल देख रहा है अंदरचल के पूछते हैं शायद किसने कुछ देखा हूँ पुर्भी अभी जीद को फोल करो श्यूज़ में कही? हम लोग ठीडी से है ठीडी? जी यह आपके होटल के बाद जो सथे इद्रान कड़ी है यह आपके होटल की है? नहीं नहीं सर यह होटल की नहीं है हमारे यहाँ गैस ठहरी हुई है उनकी है किस कमरे में ठहरी होगा? सर रूम नुमर वन जी रूपन अभी है कमरे में? एक मिल्ट सर चावी यहाँ पर नहीं है इसका मतलब रूम में होगी कमरे के डुपलिकेट चावी तो होगी आपके बाद? सर चावी तो है जदेंगे? हाँ यह यहाँ पर नहीं है? यहाँ पर नुमर एक्सावी उनकी है वोना मुझे पुत्मारो मुझे पुत्मारो मुझे पुत्मारो मर्नी अलोप सी आएईड सेट्रॉक अपर आवमत यह तो विल्हा है हाँ सर सबस्कुछ लोग पाकट की पड़े सब किया उस पाकर ड़्म के वह लड़की जा नर्मन पॉंट में मड़ गया इस नंवरने से पाले मेरी गाड़ी में आपकेट रखनी अंपकेट तुमारे गाड़ी में था सब कंसी पाकेट पेक पहाँ है पैसे लाए हो पैसे तुम्हें मिल जाएंगे पहले वो पैकेट मुझे दो पहले पैसे फिर पैकेट अरे मेरा पैकेट का है पैसे मिल गाया ना पैकेट भी मिल जाएगा थोड़ा सबर करो ए रुक आज तक मुझे कोई एक रुपया भी नहीं आट पाया है और तुझे क्या लगा तुप पचास लाख रुपया लेकर भाग जाएगी अब तु नहीं बचेगी को मंति अच्यार भी झाल रइना रिना तुम तुम यह active है उप Albanese उपनला जो विझाở जो इन किले turkey यह क्या करें यह मैं तुम्हरा पती हूँ आसा ना पती जिससे मौका मिले तो रोज एक नई बीवी बना ले एक लिज में पैसिफुम्वें क्या हो रहा है? हाह! वह रुख रख! रख! कट! कट रख! मुझसे गलती हो गई सर्फ पैसे देखकर मैं अंधी हो गई थी जब मुझे पता लगा कि मेरे पास पैकेड है तो मैंने लक्ष को ब्लैकमेल किया लक्ष पैसेवाला है तो मुझे लगा कि नौके का फायदा उठाकर मैं भी कुछ पैसे बना लोगी मैंने इस अंजना को रागा और मीरा के गैंग पर नजर रखने के लिए रखा हुआ था जब भी उसे कोई इंपोर्टेन इंफरमेशन मिलती वो मेरी कार में डाल दिया करती थी उसने कभी मुझे देखा नहीं वही वही बरगलती हो गई लिकिन उस लड़की ने वो पैकट तुमारी गाड़ी में क्यो रखा विलकुल नहीं जानता वो तो गाड़ी भी मेरी नहीं है तो लिया को गुमाने के माने मैं मैं भाइया की गाड़ी ले गया और चाज्याते भाइया की जैकेट पहन ली जब विने तुमारी कार और चैकेट लेकर नरिमन पॉइंट पहुँच गया तो संजेना ने देख लिया उसे लगा के गाड़ी में तुम बैठे हो लक्ष तुम इसलिए उसने तुमें समझ कर विने इसे बाते की और वो पैकेट गाड़ी में डाल दिया और ये सोना लूटने की क्या प्लानिंग थे हम लोग सोने से भरा एक ट्रक लूटने की प्लानिंग कर रहे थे लेकिन वो ट्रक एक खास चाबी से खुलता था और वो चाबी संजना ने हमारे पास से चुरा ली थी और वो चाबी चुरा कर वो इसे देरे मनी थी वैसे तो सोना लूटने का लक्ष का भी प्लान था अगर चाबी मिल जाती तो सोना लूट ही ले था क्यों लक्ष पर गलती ये हुई कि चाबी गई दिया के पास किया है, है ना रीना? मुझे, मुझे लक्ष का प्लाइन पथा चल चुका था और मैं ये भी जाहती थी कि संजना वो पैकेट इसे देने वाली है मुझे किसी भी तरह संजना को रोकना था क्योंकि क्योंकि अगर ये सोना चुना लेता तो अपनी सेक्रेटरी के साथ भाग जाता इसलिए मुझे संजना को इसके हाथों मरवाना पड़ा लेकिन वो पैकेट मुझे फिर नहीं मिला मैं वो सोना था चुराना ही चाहती थी लेकिन सासी साथ में ये भी चाहती थी कि उस चुरी का पूरा का पूरा इज़ाम इस पर आए सोने और रुप्यों की लालच में तुम लोग ने एक लड़की की जान ले ली तुम्हे तो कड़ी से कड़ी सजा होगी अब सड़ते बैठना जेल की सलाखों के पीछे प्रश पाभी उप्यों के दूरा अब कि भी जातें झाहा होगी झाहा होगी झाहा होगी जजरे आए झाल